परिचय अगर आपको कैप्शन पसंद है तो छच चालू करें। आवाज के साथ एक t-shirt पैटर्न का मसौदा कैसे तैयार करें। उपशीर्षक प्री सभी दर्शकों इस बार मैं नमस्कार कराता हूं। चैप्टर टेन वे सभी जिन्होंने मुझे देखा और सुना है देश से, और मैं कुछ साझा करूंगा मेरे अनुभव से लोगों के लिए विचार। अगर
किसी को भी यश एक नया लाया हूँ।
वीडियो t-shirt पैटर्न कैसे बने या ड्राफ्ट करें। अरे वीडियो की इस श्रृंखला में आपका स्वागत है। t-shirt पैटर्न कैसे चरण समझें तो इस वीडियो को अंत तक दिखाते रहिए। जाओ काम करो, तुम्हें जरूरत पड़ने वाली है। आपका जो माप खरीदार को दिया गया है, आकार एल पैंतीस, गर्दन पूर्ण माप सोलह इंच, कंधे के आर पार तोश कंधा अठारह, गर्दन में बिंदु से बिंदु तक चौड़े छह इंच पीछे गर्दन खाहरे यों पचहत्तर इंच सामने गर्दन तीन पच्चीस इंच कंधे ढलान वन तीय फोर इंच पीछे की और चौड़ाई सत्रह इंच, एज की और चौड़ाई सत्रह इंच, चौड़े सोलह इंच छाती या बस पूर्ण चारों ओर आर्म होल बयालीस इंच सीट नीचे हम चौदह पूर्ण S से लगभग चालीस इंच t-shirt की लंबाई अट्ठाईस इंच आर्म होल पूर्ण माप बीस फैक कंधे से इंच आस्तीन की लंबाई नौ इंच बसे चौदह पूरे लगभग सबंतन इंच आस्तीन खोलाने चौदह इंच गार्डन रिबोन छह वन इंच हम जा रहे हैं।
F P
पहले पीछे के शरीर से शुरू करें। हम एक पेपर बोर्ड लेने और बनाने में सक्षम हैं। मोड़ो के अंदर को वापस लाओ, चलो शुरू कराते हैं। एक शुरुआत को चरण दर चरण चित्रित करें और समझें। निकलन के साथ और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आधा क्रॉस शोल्डर एड बनाया है। जीरो फाइव इंच सीम भत्ता चिन्हित करें और बनाएं। कंधे ढलान भर में विभाजित। कंधे की माप दस से नीचे। कंधे बिंदु और मार्क और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने हाफ बैक गर्दन बनाई है। चौदह और मैं रिकॉर्ड से तीन इंच का उपयोग कराता हूं। सीम मार्जिन के लिए जीरो अड़तीस इंच घटें और आप देख सकते हैं कि मैंने पीछे गर्दन की गहराई बनाए है। गर्दन बिंदु से नीचे की ओर मापें और वक्र रेखा को चिन्हित करें। गर्दन के आकार के पैमाने का उपयोग करें जैसा दिखाया गया है और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। पीछे और सामने की ओर प्लेसमेंट। एच पीस पुरुषों से उच्च बिंदु कंधे न्यूनतम उच्च बिंदु कंधे से पाँच इंच नीचे और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। पीठ के आर पार चौड़ाई आधी पीठ के आर पार माप में जीरो फाइव इंच सीम भत्ता जोड़न और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। आर्मा होल की गहराई ए से लेकर बास्ट के एक चौ चार तक होती है। गहराई और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। जीरो अट्टीस सीम भत्ता और मार्क बिंदु में प्लस जीरो पच्चीस इंच सिकुड़न और मार्क के लिए बस्ट का ए नंबर शोर भाग इस और इंगित करें और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। आर्म होल का आकार पीछे से चौकोर बसालाइन से बस्ता बसालाइन सु इंच किंचन।
विकर्ण रेखा आर्महोल वक्र रेखा खींचें। बस्ट और से आर्महोल आकार पैमाने का उपयोग करें। आर्महोल बिस पीत को छूता हुआ बिंदु, आधार रेखा और जोड़ से कंधे तक का बिंदु, या वापस आर्महोल वक्र सीवन लें और के रूप में। आप देख सकते हैं कि मैंने लंबाई बना ली है। माप सो अढ़ाई इंच सीम मार्जिन चिन्हित करें और एच से नीचे हेम तक मापें। सिकुड़न के लिए नौ पाँच इंच जोड़न और एक इंच जोड़न। शालर। और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। नीचे हम बेसालन स्क्वायर से बाहर लंबा और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। कूल है या नीचे की चौड़ी नीचे के हेम का इन कैरियर चौदह सीम में ज़ीरो अट्टीस जोदाती है। भत्ता और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सेट सीम लाइन बनाई। नीचे के हेम से वर्गाकार बिंदु स्पर्श कराता हुआ। इस सेट सीम को इंगित करें।
कमर आधार रेखा से आर्महोल आधार तक का जोड़।
लाइन और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। कंधे आगे गर्दन विभाजित। मापान द्वारा बीस गर्दन से कोण के रूप में कंधे की रेखा खींचें। पीस से कंधे के अंतिम बिंदु तक जैसा दिखाया गया है। पीठ के पैटर्न को पूरा कराते हुए कट करें। पाइथन सी।
कागज बोर्ड और जैसे कि AAP deck सकेत hain main, Sivan par Sivan bata chin banaya, और नीचे को hem par 1 inch 0, 38 inch, said seam armahol seam kanda seam or. Garden chelo kam decane kolai danyavad, pazand. Chiradu saja karan or jaisa ki aap dek saket hain main, samani ka hissa banaya or jaisa ki aap kar saket hain, Deko main samani ka hissa bana liya hai. Garden ki chati main record ki gi 3 sim ap ka upayog karata hoon inch 0, 38 inch gatan or bindu chinit karanya. Porn gardan map vibhajan sutra ka upayog karan 5 ka upayog karaki sim kolai 0, 38 inch gatan is samani gardan margin. Chati 1 inch vikarn reka kinchin samani kinchin vakar Nekalain seam bata marker. Com or jaisa ki aap dek saket hain main banaya hai, आगे से कंधा को gat कंधा की रेखा और जैसे की AAP देख सकते हैं मैंने गाटव कंधा आगे बनाया। सामने कंधा की रेखा से और जितना AAP कर सकते हैं। सामने का कंधा से आगे की और और जैसे AAP AAP देख सकते हैं की मैंने एक क्रॉस बनी है। सामने से चाट आप प्राप्त करें। रिकॉर्ड को दुआ से बाद den और मापन। सेकुटन को लाई 0, 25 इंच, 0, 38 इंच सीन bata jodan और जैसे की AAP देख सकते हैं मैंने बनाया है। आर्महॉल इस आकार बनाने को लिए आर्महॉल स्केल का उपयोग करें। Kayati का आधार बिंदु सामने से छूता हुआ कंधा से जब तक इस मोर्चे पर बात करें। आर्महॉल हम सामने अनाज आकर्षित कर रहे हैं। लाइन और जैसे की AAP देख सकते हैं मैंने बनाया है। पैटर्न पर सीवन बटा चिन्ह 0, 38 कंधा की शैली आर्महोल शैली। हम पीछे अनाज खींच रहे हैं। T-shirt का पीछ और सामने की और पूरी लाइन। पैटर्न अगले लाइन वाला आस्तीन पैटर्न। अगले वीडियो को लिए सदस्यता लें। अगले वीडियो को लिए सब्सक्राइबर बनाना। जैसे कि AAP देख रहे हैं मैंने मोल बनाया है। आस्तीन शीर्ष लाइन को लिए कागज बोर्ड और इसे शुरू कराते हुए जैसे कि AAP सकते हैं।
मैंने आस्तीन का सिर बनाया, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आस्तीन की टोपी बना ली है। ऊंचे माप दूसरे आर्महोल आधार के साथ पैटर्न तीन लेता है। जो से पांच माप माप बिंदु और जैसा कि आप देख सकते हैं ने बनाया है। आस्तीन बाइसेप लाइन स्क्वायर आउट और रिकॉर्ड से माप लें या उपयोग करें। सूत्र पीछे और सामान्य के शरीर ले लो। आर्महोल माप से विभाजित करें। दो पीछे और सामान्य शरीर के आर्महोल ले लो। माप को दो से विभाजित करें, फिर परिणाम दें। फिर दो से भाग देकर मापें। जीरो से आर्महोल बेस पॉइंट तक और जैसे ही आप आप देख सकते हैं कि मैंने मिक्स स्लीव बना लिया है। माहौल लेंथ पीछे और सामान्य के शरीर को ले जाती है। आर्महोल माप और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आस्तीन का सिर बनाया है, फिर विभाजित करें। बाइसेप्स को तीन बराबर लय में बांधते हैं। पहले वृद्धि नेरो 75 इंच, दूसरी वृद्धि रचनात्मक आस्तीन के पीछे के भाग के लिए जीरो 38 इंच आर्महोल लाइन वक्र रेखा खींचें। आर्महोल का उपयोग करें। पैमाना।
यानी जीरो अट्ठाईस इंच का दायरा सामान्य के आर्महोल लाइन के लिए है थी। सामान्य की आर्महोल लाइन के लिए जीरो थर्टी एट इंच की वृद्धि। और आप देख सकते हैं कि मैंने सामान्य का भाग बनाया है। Armhole line use armhole पैमाने और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। आस्तीन सामान्य आर्महोल नोल 38 इंच गुंजाइश। आस्तीन के नीचे बिंदु पर और वक्र खींचें। इस मोर्चे को पैमाने से आकार दें। आर्महोल और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। आस्तीन हम आधा और जीरो 38 इंच सीम जोडन। भत्ता वन इंच आस्तीन हम योडा। और आप देख सकते हैं कि मैंने कैसे बनाया है। आस्तीन हेम भत्ता वापस मोट बिंदु। आस्तीन पैटर्न और मार्क को पूरा कराना। आस्तीन पर नोला 38 इंच सीम भाता। इना सीम लें पैटर्न को काटाने के लिए धन्यवाद। देख रहे हैं और अगाले गर्दन रिब पैटर्न। कट बनाना और अतिरिक्त पैटर्न को हटाना। सामान्य के आस्तीन से आर्महोल मार्क न्यूल 38 इंच सीम। बता आस्तीन पर अनाज लाइन चिन्हित करें। नमूना। सामान्य की आस्तीन के लिए एक पायदान दो। पीछे जैन और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बनाया है। गार्डन की पसाली पीछे और सामान्य ले लो। गर्दन का माप तीन इंच खतें। आयताकार तीन इंच चौड़ी गर्दन रिब ऊंचाई दो इंच और जीरो सेवेंटी फाइव इंच सीम भत्ता छुपाना। अनाज रेखा का एक तुकादा चिन्हित करें जीरो पॉइंट थर्टी एट चिन्हित करें। गर्दन पर दोनों तरफ इंच सीम मार्जिन। नमूना। गठान थी। इंच थ्री इंच चौड़ी गर्दन से एक आयत बनाओ। पसलियों की ऊंचाई दो इंच और सीवन में जीरो सेवेंटी इंच छिपी हुए भत्ता अनाज रेखा को चिन्हित करें एक टुकादा कातिन। दोनों तरफ सीम मार्जिन में जीरो तो बाई टू से संकित करें। गर्दन का पैटर्न।
T shirt pattern set और अगाला देखें। आने वाले पुरुषों की लंबी आस्तीन शर्ट पैटर्न ड्राफ्ट।